अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, Education and entertainment channel पर पाकिस्तान में coronavirus से रिलेटेड वीकली अपडेट के साथ हम हाजिर हैं। आज हम जो ओवरव्यू करेंगे वो डेली जो न्यू केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, जो Active केसेस हैं और जो recovered cases daily last few weeks से ट्रेंड जो चल रहा है उसका ओवरव्यू करेंगे। फिर हम देखेंगे Total Active केसेस हैं और जो रिकवर्ड हैं उनका क्या आपस में कंपैरिजन चल रहा है। और फिर सबसे अहम जो आज का एक नया पैरामीटर है ग्रोथ रेट्स का ओवरव्यू देखेंगे कि Active केसेस किस स्पीड से रेट से ग्रो कर रहे हैं और रिकवर्ड केसेस किस रेट से ग्रो कर रहे हैं और क्या हम मोर शार्प पीक की तरफ जा रहे हैं या स्लो जा रहे हैं, इससे काफ़ी आइडिया होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे कि वायरस का स्प्रेड लास्ट टाइम जब हमने देखा था कि सौ टेस्ट परफॉर्म करने पे कितने पॉजिटिव केसेस डिटेक्ट हो रहे हैं पाकिस्तान में, उसका ट्रेंड किस तरह से आगे चेंज हुआ है। और सबसे एंड में जो लास्ट टाइम हमने पीक की प्रिडिक्शन की थी उसको देखेंगे कि अब अब हम कहाँ खड़े हैं और आगे क्या हो सकता है, क्या हो सकता है। अगर हम Daily New केसेस को देखें तो डिफरेंट रेंजेस में पाकिस्तान में न्यू केसेस रिपोर्ट होते रहे हैं। अर्ली डेज़ में less than 500 few hundred cases होते थे, आहिस्ता आहिस्ता बढ़कर उनकी रेंज जो है एक हज़ार से दो हज़ार के दरमियान काफ़ी दिन रही। फिर लास्ट टू वीक से वो दो हज़ार से तीन हज़ार के दरमियान थी और लास्ट टू डेज़ से वो थ्री थाउजेंड को टच करती करती अब फोर थाउजेंड तक पहुंच चुकी है Daily New केसेस। और ये रिसेंट जो शार्प इंक्रीज़ है ये ऑफ कोर्स जो हमने बाज़ारों में शॉपिंग की है उसका नतीजा है नतीजा है। इसी तरह से अमवात में हमने लास्ट टू थ्री डेज़ में कुछ ज़्यादा राइज देखा है। वो एक्चुअली कहते हैं कि ईद के दिनों में कुछ पेपर वर्क मिसिंग था तो वो अमवात को भी ऐड किया गया, तो नाइन्टी के करीब भी एक दफ़ा रिपोर्ट हुई है। लेकिन ओवरऑल भी हम एक इंक्रीजिंग ट्रेंड ही देख रहे हैं। जैसे न्यू केसेस में इंक्रीजिंग ट्रेंड देख रहे हैं, उसी तरह से अनफॉर्चुनेटली जो डेली बेसिस पे अमवात हो रही हैं उनमें भी इजाफ़ा हो रहा है हो रहा है। अच्छा, अब अब मीडिया में जो रिपोर्ट होता है वो होता है कि टोटल केसेस पाकिस्तान में साठ हज़ार हो गए, सत्तर हज़ार हो गए, अस्सी हज़ार हो गए। एक्चुअली उनमें से बहुत सारे रिकवर भी हो रहे हैं और काफ़ी तेज़ी से रिकवर हो रहे हैं। इनफैक्ट सिंध में तो इस वक्त रिकवर्ड केसेस Active केसेस से ज़्यादा हैं, यानी कि इस वक्त जितने लोग मुब्तला हुए थे उनमें से आधे से ज़्यादा रिकवर हो चुके हैं सिंध में। एनी how, तो पाकिस्तान में रिकवर्ड केसेस में भी इजाफ़ा हो रहा है, जैसे कि ग्राफ में देखा जा सकता है। तो जो एवरेज वाली लाइन है वो कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जा रही है। तो इट मींस डेली बेसिस पे अब हज़ार से ज़्यादा लोग रिकवर हो रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान में, विच मींस कि वो कोरोना को शिकस्त दे के दोबारा नॉर्मल लाइफ में वापस जा चुके हैं, उनका टेस्ट नेगेटिव आ चुका है। आ और ये असल जो असल जो पैरामीटर है, ये असल इस वक्त पाकिस्तान में जितने मरीज़ कोरोना के मौजूद हैं या इन्फेक्टेड लोग हैं वो एक्टिव केसेस हैं, डेली के एक्टिव केसेस, जो कि टोटल केसेस जो होते हैं उनमें से जो रिकवर हो गए या खुदा न खास्ता जिनकी अमवात हो गई उनको माइनस करके, उनको सब्सट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट करके जो नेट वैल्यू बचती है वो डेली एक्टिव केसेस होते हैं। तो हम देख सकते हैं कि एक्चुअली लास्ट तकरीबन टू वीक्स से डेली एक्टिव केसेस की एक कांस्टेंट वैल्यू सी थी। अगर आप एवरेज डेली की वैल्यू देखें वो लाइन एक हज़ार से पंद्रह सौ की रेंज के अंदर ही रही, हज़ार से बारह सौ की रेंज में, तो इससे ज़्यादा केसेस नहीं आ रहे थे। यानी कि हमारे हॉस्पिटल्स पे एक कांस्टेंट लोड था जितने, क्योंकि इसकी वजह यह कि रिकवर भी लोग उसी तेज़ी से हो रहे थे, तो डेली एक्टिव की तादाद जो है ना वो मोर और लेस कांस्टेंट रही थी। लेकिन अब लास्ट थ्री डेज़ में ऑफ कोर्स वो हमारी ईद की शॉपिंग का नतीजा है कि एक्टिव केसेस एकदम से बढ़ना स्टार्ट हो गए हैं, विच मीन्स कि अब हमारे हॉस्पिटल्स पे जो पहले उतना ओवर बर्डन नहीं थे, ज़्यादा ओवर बर्डन होंगे। और हमारे हॉस्पिटल्स में तो थे ही कुछ बड़े हॉस्पिटल्स में ऑक्यूपेंसी बहुत ज़्यादा थी, वो अब खुदा न खास्ता ओवरलोड ना कर जाए, तो ओवरलोड ना कर जाए।